आज प्रधान मंत्री जी लखनव आए हैं उनकी पुलिस के आला अफसरों के साथ एक कॉन्फरेंस है इस विशे में मैंने उनको एक पत्र लिखा है आपके माध्यम से मैं उस पत्र को देश और प्रदेश के सामने रखना चाहते हूं आदर्या प्रधान मंत्री जी नमस्कार लखनव आगमन पर आपका स्वागत कल आपने तीन काले क्रिशी कानूनों को किसानों पर थोपने के अत्याचार को स्विकार करते हुए उन्हें वापस लेने की घोशना की मैंने अकबारों में पड़ा है कि आज आप लखनव में होने वाली डी जी पी कॉन्फरेंस में देश की कानून व्यवस्था सम्हालने वाले आला अधिकारियों से चर्चा करेंगे लखीमपुर किसान नरसंगार में अंदाताओं के साथ हुई खुरूरता को पूरे देश ने देखा आपको ये जानकारी भी है कि किसानों को अपनी गाड़ी से कुचलने का मुख्य आरोपी आपकी सरकार के केंद्रिय ग्रिह राजमंत्री का बेटा है राजनीतिक दबाव के चलते इस मामले में उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरूआत से ही नियाई की आवाज को दबाने की कोशिश किये मानिय उच्तम नियालयले ने इस संदर्भ में कहा है कि सरकार की मन्शा देखकर लगता है कि सरकार किसी विशेश आरोपी को बचाने का प्रयास कर रही है महोदय मैं लखीमपुर के शहीद किसानों के परिजनों से मिली हूँ वे असहनिय पीडा में हैं सभी परिवारों का कहना है कि वे सिर्फ अपने शहीद परिजनों के लिए न्याय चाहते हैं और केंद्रि ग्रिह राजी मंत्री के पद पर बने रहते हुए उन्हें न्याय की कोई आस नहीं है लखीमपूर किसान नरसिंहार मामले में जांच की हालिया स्थिती उन परिवारों की आशंका को सही साबित करती है देश की कानून व्यवस्था के जिम्मेदार ग्रिह मंत्री श्री अमिट शाजी एवं उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री श्री योगी अदित्यनाथ जी आपके उसी मंत्री के साथ मंच साजा करते हैं आप देश के प्रधान मंत्री हैं आप देश के किसानों के प्रति अपनी जिम्मेदारी अच्छी तरह से समझते हैं हर देशवासी के लिए न्याय सुनिश्चित करना प्रधान मंत्री का कर्तव यही नहीं उनका नैतिक डायत दिवभी है कल देशवासियों को संबोधित करते हुए आपने कहा कि सच्चे मन और पवित्रे रिदय से किसानों के हित को देखते हुए ख्रिशी कानूनों को वापिस लेने का अभूध पूर्व निरने लिया गया है आपने यह भी कहा कि देश के किसानों के प्रती आप नेक नियत रखते हैं यदि ये सत्य है तो लखीमपुर किसान नरसंगार मामले में पीरितों को न्याय दिलवाना भी आपके लिए सर्वोपरी होना चाहिए लेकिन केंद्रि ग्रिह राजमंत्री श्री अजय मिश्रा टेनी अभी भी आपके मंत्री मंडल में अपने पदपर बने रहे हैं यदि आप इस कॉन्फरेंस में आरोपी के पिता के साथ मंच साजा करते हैं तो पीरित परिवारों को सपष्ट संजेश जाएगा कि आप अभी भी कातिलों का संग्रक्षन करने वालों के साथ खड़े यह किसान सत्य ग्रह में शहीद साथ सौ से अधिक किसानों का घोर अपमान होगा अगर देश के किसानों के प्रती आपकी नियत सच मुझ साफ है तो आज अपने केंद्र ग्रिह राजमंत्री के साथ मंच पर विराजमान मत होई है उनको बर्खास्त कीजिए देश भर में किसानों पर हुए मुकदमों को वापस लीजिए और सभी शहीद किसानों के परिवारों को आर्थिक अनुदान दीजिए धन्यवाद जैन